Hi guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो अभी ये मॉर्निंग का टाइम है और रात को बारिश हुआ था खूब सारा, तो आंगन में अभी भी पानी जमा हुआ है। मैं आपको अपने बैक कैमरे से दिखाती हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अभी भी बारिश के का पानी यहाँ पे जमा हुआ है और सब तरफ पूरा गीला गीला हो चुका है। और हम लोग इनका साइकिल वगैरह भी अंदर रखना भूल गए थे, तो ये भी पूरा भीग चुका है। तो यहाँ पे अब मैं बना रही हूँ सब्जी, आलू और बीन्स की सब्जी बना रही हूँ, यानी कि बरबट्टी। तो इसमें मैंने लहसुन, अदरक, प्याज ये सब डालकर इसे पूरा भून लिया है अच्छे से। थोड़ा सा मसाला वाला बनाएंगे आज सब्जी। तो
तो यहाँ पे हमारा सब्जी भुन चुका है। अब हम इसे साइड में करके इसमें टमाटर डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने टमाटर भी डाल दिया है। अब सारे सूखे मसाले, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर और नमक डालकर इसे कुछ देर के लिए ढक कर छोड़ देंगे। जब टमाटर गल जाएगा थोड़ा सा, उसके बाद फिर इसे अच्छे से चलाकर मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा टमाटर अच्छे से गल चुका है और यहाँ पे हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे आप नमक पहले से डाल दोगे टमाटर में तो अच्छे से टमाटर गल जाता है और ये सब्ज़ी खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हमारा सब्ज़ी पक चुका है। अब इसमें हम जब अच्छे से यहाँ पे भून चुका है तब हम इसमें अपने फैमिली के अकॉर्डिंग इसमें पानी डाल देंगे। आपको जितना इसको ग्रेवी वाला बनाना है उसके हिसाब से। तो अब हम इसमें पानी डाल देंगे यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। उसके बाद अच्छे से इसे मिला लेंगे। उसके बाद कुछ देर इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हमारा सब्जी बन चुका है। अब हम इसमें धनिया पत्ती और मसाला डाल देंगे और उसके बाद गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो हमारा सब्जी यहाँ पे बन जाएगा। उसके बाद आज थोड़ा सा मौसम खुला है तो हम धोएंगे कपड़ा। तो मैं इसके बाद मशीन में कपड़ा लगा दूँगी। तो यहाँ पे है मेरा वॉशिंग मशीन। तो इसमें मैं यहाँ पे लगा रही हूँ कपड़ा धोने के लिए और मशीन यहाँ बाहर में नहाने में है। तो तो दो दो तीन दिन से लगातार बदली के कारण कपड़ा नहीं धो पा रही थी, इसलिए बहुत सारा कपड़ा इकट्ठा हो चुका था। तो यहाँ पे मशीन में लगा देती हूँ। ऐसे तो ज़्यादातर हम मशीन में नहीं धोते हैं, हाथ से ही धो लेते हैं, क्योंकि अभी इसमें लाइट फिट करने के लिए नहीं था, इसलिए तो कपड़ा बहुत सारा इकट्ठा हो गया है, इसलिए मैं यहाँ पे मशीन में लगा रही हूँ ताकि सूख भी जाएगा जल्दी से। और बदली तो अभी भी है, तो अच्छे से अगर यहाँ नहीं सूखेगा बाहर में तो फिर हम रूम में पंखे के नीचे डाल देंगे इसको।
तो मैं अब कपड़ा लगा दी हूँ, आपको दिखाती हूँ मैं। ये देख सकते हो मशीन में मैंने कपड़ा डाल दिया है, सारा बच्चों का ही कपड़ा है अभी और बच्चा है बहुत सारा कपड़ा। और मौसम दिखाती हूँ आपको, ये हमारे घर के पीछे वाला हिस्सा है, पूरा चारों तरफ ग्रीन ग्रीन ही है, तो देख सकते हो। और बदली भी है अभी भी, तो शायद ही सूखेगा बाहर में कपड़ा, अब तो पंखा के नीचे ही यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो कपड़ा धोने के बाद मैं नहा ली थी और अंश सोया था, तो यहाँ पे सो के उठ चुका है अंश।
हम नहा धोकर रेडी हो चुके हैं और अंश बेटू सो के उठ चुका है।
तो उससे मैं बात कर रही थी क्योंकि वो रो रहा था, तो तो उसके बाद फिर मैं इसको रेडी करूँगी।
हाँ सो के उठ चुका है। चलो अब तैयार करेंगे बाबू को भी, है ना बाबू?
और यहाँ उसको मोबाइल चाहिए था देखने के लिए, अभी ही जस्ट सो कर उठा है और उसका बाल पूरा बिखरा हुआ है, तो मैं यहाँ उसका चोटी भी बना दूँगी और उसको रेडी कर दूँगी।
कौन तैयार? हाँ तैयार हो जाओगे अब। कंघी कराओगे, चुटैया बंधाओगे, चुटैया चोटी बंधाओगे, चोटी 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 बंधाओगे, चोटी।
तो चलो अब उसको रेडी करने के बाद फिर आपसे मिलते हैं।
चलो अब अंश को तैयार करके मिलते हैं आपसे।
तो ये देखो अंश रेडी हो चुका है, मैंने उसका बाल बना दिया और इसको टिक्का भी लगा दिया है। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching. मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।